Hi everyone, welcome to Achievers Academy. तो आज आप लोग देखोगे diagram nephron का। आज सीखेंगे हम कैसे बनाना है diagram nephron का। आज उसी diagram को हम लोग बनाएंगे और देखेंगे कितने आसानी से इस diagram को हमने ड्रॉ कर लिया है। बहुत ही आराम से ड्रॉ करना है, समझते हुए ड्रॉ करना है। और बच्चे ये समझ लो, जब भी आप diagram ड्रॉ करते हो ना, कभी भी diagram को ड्राइंग की तरह ड्रॉ नहीं करना है। एक एक पार्ट को आराम से समझते हुए, उसके लेबलिंग को समझते हुए कि आप कौन सा पार्ट ड्रॉ कर रहे हो और तब उसको ड्रॉ करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं diagram करते हैं। देखो, सबसे पहले हमें nephron में हमें पता है कि कप लाइक होता है बोमेन्स कैप्सूल। तो हमने क्या करना है, एक कप जैसा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेना है। तो ये कुछ इस तरह से आप एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करोगे, ठीक है। और इसको आप क्या करोगे, थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए ये ऐसे लाओगे, ठीक है। ध्यान से आराम से करना, कोई जल्दीबाजी नहीं है। फिर यहाँ से ये ले गए हम, ये हमारा एक कप जैसा स्ट्रक्चर बन गया जिसको हम बोलते हैं बोमेन्स कैप्सूल। अब यहाँ पर हमें इस जगह से एक कॉयल ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर बनाना है, ठीक है। ये इस तरह से करके हम ले जाएंगे इसका स्ट्रक्चर, और इसको हम बोलते हैं प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। क्या बोलते हैं इसको? Proximal convoluted tubule, right. फिर अब यहाँ से क्या होगा, इसको एक यू शेप दे देना, सिंपल एक यू शेप दे देना है। यहाँ पे आप चाहो तो इसको थोड़ा सा पोर्शन आप स्केल की हेल्प से भी कर सकते हो, यदि आपको अनकंफर्टेबल लगता है ऐसे बनाना, ठीक है। ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा हैंडलेस लूप, राइट। फिर यहाँ पर आप फिर एक कर्व स्ट्रक्चर दे दोगे लाइक this, ये आपका बन जाएगा डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। ये जो डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल होता है, यहाँ पर क्या होता है आपका, this part क्या करता है, यहाँ पर जो आपका बैलेंस होता है सोडियम का और वाटर का बैलेंस होता है वो होता है यहाँ पर। फिर ये खुलता है आपका कलेक्टिंग डक्ट में, इस तरह से ये कलेक्टिंग डक्ट बना लेना है। ये कलेक्टिंग डक्ट क्या होती है ना, ये एक ऐसी डक्ट है जिसमें बहुत सारे nephron से यूरिन फिल्टर होकर के आ रहा है और कलेक्ट हो रहा है, और फिर वहाँ से कहाँ जा रहा है, वहाँ से जाता है ये यूरिन यूरेटर्स में, ठीक है। किडनी से कहाँ जा रहा है, फिर यूरेटर्स में। तो इस तरह से यहाँ पर बहुत सारे नेफ्रॉन्स हैं जिनसे कि यूरिन आएगा। तो ये एक nephron से सपोज यहाँ पे कनेक्टेड है, फिर यहाँ पर ये दूसरे एक nephron से कनेक्टेड है, यहाँ पर ये ऑलरेडी कनेक्टेड दिख ही रहा है आपको। फिर यहाँ पर सपोज एक और nephron से कनेक्टेड है, हमें पता है बहुत सारे नेफ्रॉन्स हैं, तो उस तरह से यहाँ पर ये कनेक्टेड होगा, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट nephron से।
राइट। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से देख सकते हो कि कितनी आसानी से मैंने ये diagram ड्रॉ किया है। तो बस इसी तरह से आप कर लोगे diagram को ड्रॉ। अब यहाँ पर क्या करना है, हमको बनाना है जहाँ से ब्लड आता है किडनी में, जो nephron के अंदर ब्लड आ रहा है, और जो वेन जो है वो जो वेसल या वेन आप कह सकते हो ब्लड को लेकर जा रही है। तो यहाँ पर आप दो बनाओगे, यहाँ पर मैं कलर चेंज कर लेती हूँ इसका। तो अब हम इसको बना लेते हैं अफरेंट आर्टेरियोल को और इफरेंट आर्टेरियोल को, ठीक है, और जो आपका ग्लोमेरुलस होता है उसको। तो देखो यहाँ पर क्या करना है हमको, इस तरह से एक स्ट्रक्चर बना लेना है बहुत ही आसानी से। ये इस तरह से करके आप बना लोगे, ठीक है। और फिर ये एक साइड से हमारा जहाँ से ब्लड आता है वो हमारी चौड़ी होती है थोड़ा सा, और जहाँ पर ब्लड आपका लेके जाती है जो वेसल वेन जो कि इफरेंट आर्टेरियोल है वो थोड़ा सा पतली होगी देखने में, ठीक। अब यहाँ पर आप क्या करोगे, एरो से शो कर दोगे इसको, यहाँ पर ब्लड आ रहा है तो इसको हमने शो कर दिया एरो से, और यहाँ से ब्लड जा रहा है बॉडी में फिर से, तो यहाँ पर हमने एरो से शो कर दिया इसको, ठीक है, इस तरह से। और अंदर आप जो हो ग्लोमेरुलस दिखाने के लिए कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर बना देना, जिससे कि लगता है कि हाँ ये ब्लड कैपिलरीज आपकी हो जाती हैं। तो अब इसको हम लेबलिंग कर लेते हैं, ठीक है। लेबलिंग के लिए मैं ब्लैक पेन ले ले रही हूँ, बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए। तो सबसे पहले क्या बनाया था मैंने, that is the Bowman's capsule. तो आप लिख लो बोमेन्स कैप्सूल, ठीक है। फिर मैंने ये बनाया था आपका प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, तो इसको हम लिख लेते हैं, this is proximal convoluted tubule, ठीक है। ऐसी सीक्वेंस में लर्न कर लोगे कभी दिक्कत ही नहीं आएगी। ये हो गया आपका लूप ऑफ हेनले। क्या ये लूप, इसको बल्कि बाहर की साइड ही कर देती हूँ मैं लेबलिंग, यहाँ सही नहीं लगेगा ये, ठीक है। This is loop of Henle, right. अब यहाँ पर ये क्या है आपका distal convoluted tubule, this is distal convoluted tubule. ये हो गई आपकी कलेक्टिंग डक्ट, राइट। फिर ये हमारा हो जाता है ग्लोमेरुलस। क्या है ये? ग्लोमेरुलस। स्पेलिंग फिर से लिखती हूँ, यहाँ पर पूरा नहीं आ रहा है, यहाँ से लिख देते हैं नीचे ग्लोमेरुलस, ठीक है। ये आपका ग्लोमेरुलस बन जाता है यहाँ पर। और ये वाली जो है आपकी, this is the afferent arteriole, afferent arteriole, और ये है आपकी इफरेंट आर्टीरियोल। तो बहुत ही आसानी से आप ये diagram बना लोगे। इसकी फंक्शनिंग एक बार देख लेते हैं कि किस तरह से इसका फंक्शन होता है। देखो यहाँ पर क्या हुआ, ये अफरेंट आर्टीरियोल, अफरेंट आर्टीरियोल से ब्लड, किडनी में ब्लड आ चुका है, अब ब्लड जो है नेफ्रॉन्स में जा रहा है। तो अफरेंट आर्टीरियोल से ब्लड nephron के अंदर आया बॉमेंस कैप्सूल में, जहाँ पर बहुत सारे कैपिलरीज हैं जिसको हमने ग्लोमेरुलस बोला है। तो ये ग्लोमेरुलस क्या होता है, यहाँ पर फिल्टर, ब्लड को फिल्टर करते हैं। फिल्टर करने में जो इनिशियल फिल्ट्रेट होता है, ये जो हमारा प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल है, यहाँ पर फिल्टर जो इनिशियल फिल्ट्रेट है उसमें से जो सब्सटेंसेस, यूजफुल सब्सटेंसेस हैं, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, शुगर है, अमीनो एसिड्स हैं, वाटर है, ये सब रीएब्जॉर्ब जाते हैं किडनी में, ठीक है। और बाकी जो है, जो फिल्ट्रेट है, वो यहाँ पर हेनले लूप से होता हुआ डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में आता है, जहाँ पर सॉल्ट का और सोडियम का मेंटेनेंस होता है, मीन्स, uh, उसका बैलेंस, uh, मेंटेन किया जाता है। And then it comes to the collecting duct. फिर ये कहाँ पर आया, कलेक्टिंग डक्ट में। तो बहुत सारे nephron से, जैसे यहाँ से देखो ये एक nephron से ब्लड आ रहा, सॉरी यूरिन आ रहा है एक से इस तरह से, तो यहाँ पर ये यूरिन कलेक्ट होता है और कलेक्ट होकर यूरिन जो है वो यूरेटर्स में चला जाता है, यूरेटर से यूरिन ब्लैडर में जाएगा। और इधर क्या हुआ, जो ब्लड हमारा जो फिल्टर हुआ, तो फिल्टर होने के बाद ब्लड इफरेंट आर्टीरियोल से वापस बॉडी में चला जाता है, ठीक है, किडनी में जाएगा, किडनी से वापस रीनल वेन के थ्रू बॉडी में जाएगा। क्लियर हो गया? तो बहुत अच्छे से समझ में आ गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि कोई और वीडियो समझना है diagram का तो बताना। ये बहुत बच्चों ने मुझे कहा था कि थोड़ा डिफिकल्ट लगता है, तो इसलिए मैंने इसका वीडियो बना दिया। यदि आपको और किसी का समझना है तो बताना कमेंट में करके, ठीक। Thank you.